हेलो स्टूडेंट, मैं एकता सिंह आप सभी का Gyan Chaitanya चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज के इस वीडियो में हम हिस्टोग्राफी से संबंधित एक टॉपिक है role of individual in history, यानी कि इतिहास में व्यक्ति की भूमिका क्या होती है और उसको कैसे युग पुरुष बनाते हैं। तो ये एक पूरा थ्योरी है जिसको आज हम डिस्कस करने वाले हैं। चूँकि जो यूजीसी नेट का सिलेबस है उसमें ये नहीं है, ये वाला टॉपिक नहीं है, लेकिन आप फिर भी अगर हिस्टो हिस्टोग्राफी पढ़ रहे हैं तो आप अगर ये टॉपिक देख लेंगे तो आप आपका जो हिस्टोग्राफी से संबंधित व्यू है वो और भी बनने में यानी निख निखरेगा और आपको ज़्यादा चीज़ें समझ में आएंगी। तो शुरू करते हैं आज का टॉपिक, इतिहास में व्यक्ति की भूमिका, role of individual in history. तो सबसे पहले हम बात करें, इतिहास जो होता है समाज में रहने वाले मनुष्यों के कार्यों एवं उपलब्धियों की कहानी है। यानी कि इतिहास क्या है, आज हम जिस समाज में रह रहे हैं, आज से सौ साल बाद या एक हज़ार साल बाद जो हमारा समाज रहा है वो इतिहास के पन्नों में दर्ज हो जाएगा। अब ये इतिहास के पन्नों में कैसे दर्ज होगा, जो जो इम्पोर्टेंट घटनाएं हैं। अब ऐसा तो है नहीं कि सौ साल बाद घटनाएं अगर लिखित तौर पर लिखी जा रही हैं तो हर एक दिन का जो ब्यौरा है वो इतिहास में लिखना संभव नहीं है। तो उस समय जो भी प्रमुख घटनाएं घटी होंगी आर्थिक क्षेत्र में, सामाजिक क्षेत्र में, तो उन सभी का जो है लेखा जोखा इतिहास के अंतर्गत रखा जाता है। तो वो यही बताने का प्रयास यहाँ पर किया गया है कि इतिहास समाज में रहने वाले मनुष्यों के कार्यों एवं उपलब्धियों की कहानी है, परंतु इतिहास में सभी मनुष्यों के कार्यों का उल्लेख नहीं होता, इसमें मात्र महापुरुषों के कार्यों का विवरण मिलता है। अब ये महापुरुष कौन है, तो इसके बाद इसको जो है हम आगे देखेंगे, आगे इसको और विस्तार से समझेंगे। पहले एक हीगल का मत है जो वो ये कहते हैं कि किसी युग का महापुरुष एक व्यक्ति होता है जो उस युग की आकांक्षाओं को शब्द दे सके, युग को बता सके कि युग की आकांक्षाएं क्या हैं। यानी कि मान लीजिए आज का जो समय है, आज के समय में ए, हमारे आसपास या फिर हमारे देश में कोई ऐसा एक व्यक्ति होगा जो ए, आज की आकांक्षाओं को शब्द दे सके तथा युग इस युग को बता सके, यानी प्रेजेंट कर सके कि किस प्रकार से इसकी आकांक्षाएं हैं और उसको फुल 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 फिल करता हुआ वो जो समस्याएं हैं या फिर जो उसकी महत्वाकांक्षाएं हैं उसको पूरा करता हो। उस युग की आकांक्षाएं क्या हैं तथा उन आकांक्षाओं को क्रियान क्रियान्वित कर मूर्त दे सके। जो ये सारे काम करता है उसको ही ए, महापुरुष की जो है संज्ञा यहाँ पर दी जाती है। तो आगे ये है कि वह जो कुछ कहता है वह उसके युग की आत्मा और सार तत्व होता है। यानी कि आज वर्तमान में जो युग पुरुष है, चूँकि वर्तमान में तो कोई युग पुरुष नहीं होता है, आज का जो समय बीत जाएगा सौ साल बाद आज के समय को जब याद करेंगे तो आज के समय में भी एक युग पुरुष उस समय दिखाई देगा। तो उसी युग पुरुष की बात हो रही है। युग की आत्मा और सार तत्व उसमें विद्यमान रहते हैं, वह अपने युग को मूर्त रूप देता है। आगे है, युग की नाड़ी पहचानने वाला व्यक्ति ही महापुरुष हो सकता है। यानी कि वर्तमान में जो चीज़ें घटित हो रही हैं और उसको वो महापुरुष क्या है आसानी से समझ लेता है कि अब एक समाज की आवश्यकताएँ क्या हैं और किस प्रकार से इनको फुलफिल कर सकते हैं। तो ये महापुरुष में ये योग्यता होती है। समसामयिक समाज की आकांक्षाओं को मूर्त रूप प्रदान करने वाले व्यक्तियों ने समाज का नेतृत्व किया है। आगे हम बात करते हैं, एग्जाम्पल के तौर में देखें तो गौतम बुद्ध, महावीर स्वामी, महात्मा गांधी जी ने समसामयिक रूप का नेतृत्व करके युग पुरुष का स्थान प्राप्त किया है। महासमुद्र रूपी जनमानस का सहयोग प्राप्त करने के पश्चात उनका व्यक्तित्व असीम और अनंत हो गया। यानी कि उन्होंने, जैसे महात्मा गांधी का ही यहाँ पर एग्जाम्पल लेते हैं तो उन्होंने हमें आज़ादी दिलाने के लिए जो कार्यक्रम बनाए, जो रणनीति बनाई, उसके पीछे सारा जनमानस उन उनके पीछे था। और जो महात्मा गांधी जी हैं उन्होंने क्या किया, जनमानस का सहयोग प्राप्त करने के पश्चात उनका जो व्यक्तित्व है वो असीम और अनंत हो जाता है। आगे है, युग पुरुष अति विशिष्ट व्यक्ति होता है। अब यहाँ पर एक ये प्रश्न होता है कि क्या इतिहास में इनकी महत्वपूर्ण भूमिका होती है, या हम जो बात कर रहे हैं कि एक महापुरुष होता है और जो बहुत ही टैलेंटेड होता है वो सारे युग की अपने समय की समस्याओं को समझता है और उसको सॉल्व करता है, तो क्या ये इतिहास में संभव है, उसकी भूमिका इतिहास में दिखाई देती है या फिर नहीं दिखाई देती है, तो इसके बारे में चर्चा हम देखते हैं। तो सबसे पहले महापुरुष सिद्धांत है, यानी ग्रेट मैन थ्योरी, उसके बारे में थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं यहाँ पर।
तो इस महापुरुष सिद्धांत क्या है इसके बारे में देखते हैं। इतिहास का स्वरूप गतिशील है, यानी कि इतिहास कभी स्थिर नहीं रहता है, गतिशील रहता है। अतीत की गतिशीलता की वृद्धि महापुरुषों ने महत्वपूर्ण योगदान दिया है। यही इतिहास में व्यक्तिवादी सिद्धांत के उद्भव का कारण बना है। बीसवीं सदी के प्रारंभ में इतिहास लेखन का अभिप्राय महापुरुषों की जीवन कथाओं पर प्रकाश डालना था। इतिहास में व्यक्तिवाद का उद्भव स्रोत पुनर्जागरण माना जाता है। अब इसका जो उद्भव स्रोत है पुनर्जागरण क्यों माना जाता है? क्योंकि पुनर्जागरण से पहले व्यक्ति की जो भूमिका थी वो बहुत ही सीमित थी, तो इस वजह से जो है व्यक्तिवाद का उद्भव पुनर्जागरण के बाद माना जाता है। क्योंकि यहाँ पर पुनर्जागरण काल के पहले हम देखते हैं कि वहाँ पर दैवीय शक्तियों का और ईश्वर का ज़्यादा ही उस पर विश्वास करते थे, और जब पुनर्जागरण हुआ तो उसमें व्यक्तिवाद की जो अवधारणा है वो स्पष्ट होती नजर आती है। आगे है, इसके पूर्व व्यक्ति अपने को समाज का अभिन्न अंग मानता था, परंतु पुनर्जागरण काल से यह आध्यात्मिक जगत में व्यक्तिवाद बन गया। यहाँ पर एग्जाम्पल लेते हैं। इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति ने तो व्यक्तिवाद सिद्धांत की पुष्टि कर दी, क्योंकि व्यक्तिवाद योग्यता तथा क्षमता के आधार पर ही पूंजीवाद का विकास हुआ। तो यहाँ पर एक, एक, एक एग्जाम्पल दिया है कि इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति को संभव किसने बनाया, तो व्यक्ति व्यक्ति की योग्यता और क्षमता के आधार पर ही पूंजी का जो है विकास संभव हुआ है। एक और एग्जाम्पल यहाँ पर लेते हैं। अनेक इतिहासकारों ने महारानी एन जॉर्ज तृतीय तथा नेपोलियन बोनापार्ट पर अनेक पुस्तकों की रचना की। इस प्रकार इतिहास की गतिशीलता में महापुरुषों के महत्वपूर्ण योगदान को स्वीकार किया गया। अब यहाँ पर कार्ल मार्क्स को देखते हैं कि कार्ल मार्क्स क्या कहते हैं। कार्ल मार्क्स ने तो स्पष्ट लिखा है कि इतिहास कुछ नहीं करता, उसके पास अतुल संपत्ति नहीं है और यह खुद भी नहीं करता। सब कुछ जीवित मनुष्य ही करते हैं, क्योंकि इसके पास अतुल संपत्ति है और यही युद्ध भी करता है। तो कार्ल मार्क्स यहाँ पर सीधा-सीधा ये कहते हैं कि इतिहास स्वयं तो कुछ नहीं करता, वो ऐसा तो है नहीं कि इतिहास कोई एक चीज़ हो और वो जीवित है या फिर वो कार्य कर रही है, युद्ध कर रही है या फिर कोई निर्णय ले रहे हैं। तो निर्णय लेना, युद्ध करना, ये किसका काम है? ये मनुष्यों का ही काम है। और इतिहास में किसका विवरण विवरण मिलता है? मनुष्यों का ही विवरण मिलता है। तो उन्होंने यहाँ पर जो है मनुष्यों के इतिहास को मनुष्य द्वारा क्रियान्वित या मनुष्यों के कार्य को इतिहास में दर्ज बताया है। आगे है प्रोफेसर नेमियर जो हैं वो एक रूढ़िवादी विचार के विद्वान थे। उन्होंने इतिहास में महापुरुषों की भूमिका को अस्वीकार कर दिया तथा जनमानस की भूमिका को मान्यता प्रदान की, क्योंकि महापुरुष सामान्य सर्वमान्य राजनीतिक सिद्धांत को अपने व्यक्ति, व्यक्तिगत विचारों से अतिरंजित करने का प्रयास करता है। आगे हैं उदारवादी इतिहासकारों ने प्रोफेसर नेमियर की कटु आलोचना करते हुए कहा कि जैसे डार्विन ने विश्व को मस्तिष्क से अलग करने का प्रयास किया है, उसी तरह नेमियर इतिहास को मस्तिष्क से अलग करने का प्रयास करते हैं। तो ये उनकी एक ऐसी आलोचना है क्योंकि उन्होंने जो व्यक्तिवाद का सिद्धांत था, महापुरुषों की भूमिका थी, वो इतिहास से बिल्कुल नकार दिया था कि ऐसी कोई भी चीज़ नहीं है इतिहास में, जो जन सामान्य है उसकी भूमिका उन्होंने ज़्यादा बताई। तो यहाँ पर उनकी आलोचना होती है, चूँकि आलोचना इनकी ज़्यादा अच्छी नहीं है। प्रोफेसर नेमियर के प्रति इस प्रकार की आलोचना उस महान विचारक इतिहासकार के प्रति क्या होगा, अन्याय होगा। यह तथ्य सत्य है कि उन्होंने व्यक्तिगत दृष्टिकोण से अतीत के ऐतिहासिक तथ्यों तथा महापुरुषों को अतिरंजित करने का तीव्र विरोध किया है। उनकी अवधारणा भी, उनकी जो अवधारणा थी वो अतीत को यथार्थ के रूप में प्रस्तुत करना था, इसलिए उसने इस चीज़ को क्या है, नकार दिया कि इतिहास में महापुरुषों की भी भूमिका होती है। आगे है आइजैक ड्यूशर ने लेनिन तथा टस्की टस्की की जीवन कथा लिखी, परंतु लेनिन की सफलता में लाखों मनुष्यों ने योगदान को भी स्वीकार किया है। परिपक्व परिस्थितियों का नेतृत्व करके लेनिन अपनी सफलताओं के चरमोत्कर्ष पर पहुँचे। जनमानस ही महापुरुषों की शक्ति होती है और यही युग पुरुष का यथोचित दिशा निर्देशित करता है। यानी कि यहाँ पर जो जनमानस है और महापुरुष है, महापुरुष यानी कि लेनिन, यहाँ पर लेनिन को ले लेते हैं। तो लेनिन क्यों इतने युग पुरुष बने? क्योंकि उनके पीछे जो है जनमानस उनके सपोर्ट में खड़ा हुआ था, तो इसलिए वो अपने युग के युग पुरुष माने जाते हैं। और अगर जो युग पुरुष है उसकी शक्ति अगर कोई है तो वो है जनमानस।
आगे भारतवर्ष की स्वतंत्रता मात्र युग पुरुष महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, लाला लाजपत राय तथा गोपाल कृष्ण गोखले आदि के व्यक्तिगत परिश्रम का फल नहीं है, अपितु असंख्य जनता के सहयोग का परिणाम है। तो ये भी बात सही है कि सिर्फ चार लोगों के या पाँच लोगों के या फिर पचास लोगों के मिलने से ये जो है स्वतंत्रता नहीं मिली है, इसमें असंख्य जनता के सहयोग का परिणाम है। लेकिन असंख्य जनता का जो योगदान है पूरा इतिहास में हम वर्णित कर नहीं कर सकते। तो महापुरुष का नेतृत्व मानवीय प्रयास, प्रयासों को सफल बनाता है। आगे नेतृत्वहीन जनमानस भेड़ भेड़ बकरियों की भांति बिखरी हुई शक्ति है। महापुरुष उस बिखरी हुई शक्तियों को श्रृंखलाबद्ध करके सुनियोजित योजना के अनुसार क्रिया, क्रियान्वित करता है। यानी कि जनमानस तो बहुत सारा भरा पड़ा है इस देश में, लेकिन उसी जनमानस को एक लाइन में या फिर एक संगठन में लाने का प्रयास जो है वो एक महापुरुष या युग पुरुष द्वारा किया जाता है। परिणाम स्वरूप यह जनमानस की आकांक्षाओं की पूर्ति में सफल होकर युग पुरुष बन जाता है। अब जैसे हमने बताया कि भेड़ बकरियों की जो जनमानस है उसका नेतृत्व कौन कर रहा है, एक व्यक्ति कर रहा है। तो उस व्यक्ति को ये होना चाहिए कि जनमानस की क्या आकांक्षाएँ हैं, क्या उनकी समस्याएँ हैं। अगर वो उनको, उनकी जो समस्याएँ हैं उनमें पूर्ति मतलब फुलफिल कर देता है तो वो है अपने समय का एक सफल युग पुरुष बन जाता है। आगे है, निसंदेह महापुरुष अनुकूल परिस्थितियों की प्रतीक्षा करता है तथा उपयुक्त समय पर राष्ट्रीय आकांक्षाओं के अनुकूल परिस्थितियों तथा मानवीय शक्ति को नवीन दिशा प्रदान करता है। परिणाम स्वरूप मानवीय शक्ति का नेतृत्व करने वाला महापुरुष से युग पुरुष बन जाता है। नेपोलियन, बिस्मार्क तथा लेनिन लेनिन की ख्याति का यही प्रमुख कारण है। आगे है, अतः स्पष्ट है कि महापुरुष के अभाव में परिस्थितियाँ तथा मानवीय ऊर्जा जो है वो विनष्ट हो जाएगी, बिखर जाएगी। लेकिन अब यहाँ पर दो चीज़ें जो अवधारणा है वो निकल कर सामने आती हैं। एक तो है इतिहास में महापुरुषों की भूमिका नहीं होती है और दूसरा इतिहास में महापुरुषों की भूमिका होती है। तो नहीं होती है, हम ये भी देखते हैं कि किस प्रकार नहीं उनकी भूमिका बन पाती है और इतिहास में वो है महापुरुष नहीं बन पाते हैं और समय वहाँ पर हावी हो जाता है, यानी कि जो करण कारण है वो वहाँ पर प्रभावी हो जाते हैं। और इतिहास में महापुरुषों की भूमिका किस प्रकार होती है ये भी हम देखेंगे।
तो हम सबसे पहले इतिहास में महापुरुषों की भूमिका नहीं होती है, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो इतिहास में व्यक्तिवाद की अवधारणा का प्रारंभ यूरोप में पुनर्जागरण काल से माना जाता है। चूँकि हमने ये तो पढ़ लिया, आगे देखते हैं, इससे पहले व्यक्ति को जाति, परिवार, निगम का सदस्य माना जाता था। यानी कि व्यक्तिवाद किस प्रकार से व्यक्ति व्यक्ति जो है व्यक्तिवाद और फिर महापुरुष, युग पुरुष बनता है, उससे पहले की यहाँ पर बात की गई है कि पहले व्यक्ति जो है जाति, परिवार, निगम का सदस्य तक ही माना जाता था। कोई भी व्यक्ति परिवार तथा जाति, परिवार तथा निगम का सदस्य माना जाता था। तो ये दो बार लिख गया यहाँ पर। आगे कोई भी व्यक्ति परिवार तथा जाति में सर्वश्रेष्ठ बनने में गर्व की अनुभूति करता था, परंतु पुनर्जागरण काल में उसे अपने को एक आध्यात्मिक व्यक्ति के रूप में उन्होंने क्या किया, व्यक्तियों ने पहचानना शुरू किया कि हमारे अंदर भी एक नेतृत्व करने की क्षमता है, हम, हमारे अंदर भी जो अन्य व्यक्ति हैं उनकी समस्या को सॉल्व करने के लिए हमारे पास आइडियाज़ हैं। तो इस प्रकार सोचना कहाँ, कब से प्रारंभ करता है व्यक्ति? पुनर्जागरण के बाद से। परंतु वर्कहार्ट का यह विचार तर्क, तब विचार जो है वो तर्कसंगत प्रतीत नहीं होता, क्योंकि पुनर्जागरण काल से पहले अगर हम भारतवर्ष में देखते हैं तो महात्मा गांधी, महात्मा गौतम बुद्ध और महावीर स्वामी ने जनमानस का नेतृत्व किया था। आध्यात्मिक आंदोलन का नेतृत्व करके व्यक्तिवाद की भूमिका यहाँ पर पहले ही अदा हो चुकी थी। चूँकि अभी इसके लेखक जो व्यक्तिवाद है वो वर्क हार्ड ये व्याख्या कर रहे हैं, इसलिए उन्होंने व्यक्तिवाद की शुरुआत जो है पुनर्जागरण काल से बताते हैं। आगे है व्यक्तिवाद की इस अवधारणा के साथ युग पुरुष अपनी उपलब्धियों के आधार पर समसामयिक समाज तथा उसके पश्चात इतिहास में स्थान प्राप्त करने के लिए प्रयास करने लगते हैं, करने लगा। इतिहास में उनकी भूमिका विवाद का एक विषय बनी हुई है। जर्मन चांसलर तथा विश्व का महान कूटनीतिक बिस्मार्क ने यह स्पष्ट स्वीकार किया है कि इतिहास में व्यक्ति की कोई भूमिका नहीं होती है। फ्रांस प्रशा के युद्ध युद्ध के समय अपने अभिभाषण में अपन उसने पुनः कहा था कि हम लोग महान ऐतिहासिक घटना को निर्मित नहीं कर सकते हैं, बल्कि हमें उस घटना के स्वाभाविक स्वरूप के अनुरूप अपने को ढालना चाहिए। यानी कि बिस्मार्क यहाँ पर ये कह रहा है कि हम लोग महान ऐतिहासिक घटना को, मतलब कोई भी ऐसी इतनी महान कोई भी घटना को हम निर्मित नहीं कर सकते, बल्कि हम जो है उसके अनुरूप हम उसके जो घटना घटने घटित होने वाली है उसके अनुरूप हम अपने आप को ढाल लेते हैं।
इसके परिपक्व होने की स्थिति तक अपने को नियंत्रण करना चाहिए। यानी कि जब तक वो घटना घटित नहीं हो जाती है, महान घटना, जब तक हमें उसके अनुरूप क्या है, अपने आप को बदल लेना चाहिए, यानी उसी के अनुरूप ढाल लेना चाहिए। वो यहाँ पर ये बात यहाँ पर कही गई है बिस्मार्क के द्वारा। अब आगे है, इतिहास की गति संपूर्ण मानव समाज को प्रभावित करती है। इतिहास की गति को रोकने में व्यक्ति सदैव असफल रहा है। जैसे यहाँ पर एग्जाम्पल है 1789, 1830, 1848 की फ्रांसीसी राज्य क्रांतियाँ तथा 1905 और 1917 की रूसी राज्य क्रांतियाँ इस तथ्य का स्पष्ट प्रमाण है कि फ्रांस और रूस के शासकों को इतिहास इतिहास का इतिहास गति का शिकार होना पड़ा। ईरान के शाह के पास अपार धन और शक्ति के बावजूद भी घटनाओं के समक्ष न न नतमस्तक होकर स्वदेश का परित्याग उसको करना पड़ा। इतिहास में अनेक ऐसे उदाहरण हैं कि प्राय निरंकुश शासकों को भी घटनाओं के समक्ष क्या होना पड़ता है, झुकना पड़ता है। इतिहास में व्यक्ति प्रधान नहीं होता बल्कि घटनाक्रमों घटनाक्रमों की प्रधानता होती है। यह सत्य है कि व्यक्ति ने समाज को प्रभावित किया है, परंतु इसका तात्पर्य यह नहीं कि इतिहास में उसकी निर्णायक भूमिका रही है। कोई भी व्यक्ति किसी घटना को प्रभावित नहीं कर सकता, परंतु वह इतिहास के प्रभाव को बदलने में सदैव असमर्थ रहता है। यानी कि कोई व्यक्ति चाहे कि मैं ये घटना घटित कर लूँ तो इसका जो प्रभाव है, प्रभाव को बदलने में सदैव क्या है, असमर्थ रहा है। 1971 से 72 में एक स्वतंत्र राष्ट्र के रूप में बांग्लादेश का अभ्युदय घटनाओं का परिणाम था। तो यहाँ पर एक एग्जाम्पल लिया है कि 1971 से 72 में जो एक बांग्लादेश का अभ्युदय घटनाओं का ही परिणाम था। जैसे कि यहाँ पर सैनिक शक्ति के प्रयोग के बावजूद भी पाकिस्तान की सरकार उसे रोकने में विफल रही है। तो यहाँ पर जो घटनाएँ हैं वो ज़्यादा प्रभावी हो गई हो गई किसके मानवीय क्रियाकलापों से। आगे है, इतिहास में व्यक्ति की भूमिका नगण्य होती है। व्यक्ति इतिहास प्रवाह में निरंतर प्रभावित होता रहता है। प्रत्येक व्यक्ति अपने समाज तथा परिस्थितियों में उपज होता है। लुई सोलहवें, मेटरनिख, ने, नेपोलियन बोनापार्ट, हिटलर, मुसोलिनी की विफलता का एकमात्र कारण इतिहास गति से टकराव है। यानी कि इतिहास की गति किसी और तरफ जान जा रही है, मतलब इतिहास की जो गति है, लेकिन कुछ लोग क्या है इसको इस मान लीजिए यहाँ पर कोई नदी बह रही है तो अगर हम नदी का प्रभाव सीधा ना बहाकर हम इसको इस तरह से करें तो क्या नदी इस तरह से बहने लग जाएगी तुरंत? तो ये ऐसा संभव नहीं है। तो उसी प्रकार यहाँ पर उन्होंने क्या किया, इन सारे लोगों ने कि इतिहास की गति से टकराव इनका होता है और फिर ये जो है असफल हो जाते हैं अपने कामों में। भारतीय इतिहास में मोहम्मद तुगलक की असफलताओं का प्रमुख कारण इतिहास गति के विपरीत चलना था, क्योंकि हमने देखा कि जो मोहम्मद तुगलक हैं वो समय के साथ ना चलकर समय के आगे चलने का प्रयास वो करते हैं, जिसके कारण से उनकी जो बहुत अच्छी योजनाएँ हैं वो विफल हो जाती हैं। अब यहाँ पर तो हमने देखा कि किस प्रकार से जो घटनाएँ हैं वो हावी होती हैं और इतिहास में व्यक्तिवाद की भूमिका नहीं होती है। तो अब हम देखेंगे कि इतिहास में व्यक्ति की भूमिका कैसे होती है। तो हेनरी प्रेन के अनुसार इतिहास समाज में रहने वाले मनुष्यों के कार्यों एवं उपलब्धि की कहानी है, परंतु समाज में रहने वाले सभी व्यक्तियों के कार्यों एवं उपलब्धि का विवरण इतिहास में होना संभव नहीं हो पाता है। इसलिए जैसे कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के इतिहास को, के लिए यह संभव नहीं है कि आंदोलन में भाग लेने वाले करोड़ों जो जनमानस ने भाग लिया है, सभी करोड़ों लोगों का इतिहास में दर्ज किया जाए। अगर मान लो, अगर उस समय जितनी भी जनसंख्या है उसकी आधी भी आधी जनसंख्या का भी उल्लेख किया जाए तो हमारा जो इतिहास है वो एक फ़ोन की जैसे नोटबुक होती थी डायरेक्टरी, वैसी ही इतिहास बन जाएगा। तो हम क्या है, सभी लोगों का योगदान ना लेकर उनमें से एक जो प्रभावी यानी नेतृत्व करने वाला व्यक्ति को ही हम इतिहास में जगह देते हैं। जैसे स्वदेशी स्वदेशी आंदोलन के समय मोतीलाल नेहरू ने विदेशी वस्त्रों को जला दिया। यह ऐतिहासिक तथ्य बनकर इतिहास का विषय हो गया, जबकि लाखों मनुष्यों ने वस्त्रों को जलाया, वह इतिहास विषय नहीं बन सका। आगे और एग्जाम्पल लेते हैं। नाइनटीन फिफ्टी फोर में प्रयाग में महाकुंभ स्नान के अवसर पर प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू तथा राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का स्नान इतिहास का विषय बन गया। यानी इनका जो क्रियाकलाप है वो इतिहास में दर्ज हो गई। वहीं हम बात करें लाखों मनुष्यों द्वारा स्नान का लेख जो है इतिहास में नहीं कभी देखने को मिलता है कि इन इन लोगों ने जो है वो स्नान किया, इतिहास में ऐसा उल्लेख नहीं मिलता। इससे यह प्रमाणित होता है कि इतिहास का द्वार केवल महापुरुषों के लिए ही खुला रहता है।
आगे महापुरुषों के नेतृत्व के अभाव में कोई भी सामाजिक, सांस्कृतिक, राजनीतिक तथा आर्थिक क्रांतियाँ सफल नहीं हुई हैं। जैसे कि अगर हम बात करें अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जो है, उसका जो विफल होना है वो स्वयं इसकी पुष्टि करता है कि अगर इसको नेतृत्व मिला होता, एक महापुरुष उस समय हुआ होता तो ये क्रांति विफल नहीं होती। उसी तरह जीसस क्राइस्ट, पैगंबर मोहम्मद, गौतम बुद्ध, महावीर स्वामी आदि के अभाव में धार्मिक आंदोलन की सफलता संभव नहीं होती। आगे महापुरुषों ने समाज के उच्च शिखर पर आसीन होकर भावी ऐतिहासिक गतिविधियों का पूर्वाभास एवं पूर्वानाम पूर्वानुमान कर लिया। इनमें मतलब जो महापुरुष युग पुरुष होते हैं उनमें युग की नाड़ी पहचानने की अद्भुत क्षमता होती है, तो ये उनका गुण है। तो इस अद्भुत क्षमता से वो क्या करते हैं, समाज किस तरफ जाने का प्रयास कर रहा है और वो उसी के अनुसार अपने को ढाल कर और फिर उसी समाज का नेतृत्व करने लग जाते हैं। पंद्रह अगस्त 1947 को भारत की स्वतंत्रता का एकमात्र श्रेय जो है वो हम किसको देते हैं, महात्मा गांधी जी को ही है। घुटने के ऊपर खादी वस्त्र की घुटने के ऊपर खादी वस्त्र को धारण करने वाला साबरमती के संत के व्यक्तित्व में मंत्रमुग्ध करने वाला क्या आकर्षण सम्मोहन था कि जिस दिशा में निकल पड़े लाखों का जनमानस उनके पीछे चल पड़ता था। सत्य तथा अहिंसा द्वारा इतने बड़े जन आंदोलन का नेतृत्व करने वाला जो है विश्व इतिहास में आज तक अभी तक आविर्भाव नहीं हुआ है। तो ये गांधी जी के संबंध में था कि उन्होंने किस प्रकार से स्वतंत्रता हमको हम सभी को दिलाई। तो ये है कि इतिहास में युग पुरुष होता भी है और कभी-कभी जो नेतृत्व करता होता है उसका इतिहास के साथ उस इतिहास की गति को परिवर्तित करने में जो है अपना योगदान देता है, जिसके कारण से वो असफल हो हो जाता है और वह बाद में युग पुरुष नहीं बन पाता है। तो उस समय क्या है, जो घटनाक्रम है यानी घटना चक्र है जो भी है, तो वो ज़्यादा हावी हो जाती हैं और उसकी जो सोच है वो उस घटना या परिस्थितियों में मैच नहीं हो पाती, जिसके कारण वो महापुरुष नहीं बन पाता है। तो ये था ग्रेट मैन थ्योरी के बारे में और इतिहास में जो इंडिविजुअल रोल हैं उसके बारे में। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये टॉपिक समझ में आए तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।